अंधियारा कितना हो घना विजयी सदा प्रकाश है कैंसर को भगाना है संकल्प और जागरुकता हतियार है अंधियारा कितना हो घना विजयी सदा प्रकाश है कैंसर को भगाना है संकल्प और जागरुकता हतियार है स्वास्त की प्रती सचेत्र हो जागों खुद भी सबको जगा कैंसर भगाव कैंसर भगाव कैंसर भगाव प्रफुल जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका हमारे स्टूडियो में सबसे पहला सवाल तो मेरे यही है अभी 31 में वर्ल नो टोबैको डेप के उपलक्ष में आपने एक नए मुहीम चेड़ी है जिसका नाम है तमाकू छोड़ो जीवन सिन नाता जोड़ो अपनी समिता मिश्रम एमोरियल फाउंडेशन फो कैंसर रिसार्च के अंतगत तो क्या मकसद है क्या उदेश है इस मुहीम का शीवांगी जी आपने बहुत अच्छा प्रशन किया जैसे कि भारत में चालिस परतिशत कैंसर तोबैको के कारण है चालिस परतिशत आपको यह जानकर आश्चछी होगा कि विश्यू में जो औरल कैंसर है उसकी जो राज़धानी है वो भारत है भारत में तोबैको के अलग-अलग रूप में सेवन करने वाले लोगों की तादाद बहुत बारी है कोई गुटके के रूप में करता है कोई खहनी के रूप में करता है कोई पान मसाले के रूप में करता है अलग-अलग रूप में करता है लेकिन करता है सिगरेट के रूप में करता है और यही कारण है कि हिंदुस्तान ओरल कैंसर का कैपिटल है राजधानी, तो नहीं मैशा लगता है लेकिन जब उसके साथ औरल कैंसर सब जुड़ जाता है औरल कैंसर का राजधानी है तो एक शेहरंसी पैदा लेती है आकिर इस औरल कैंसर का कारण क्या है, हम क्यों राजधानी बनें, सबसे ज़्यदा कैंसर आप यह नहीं कह सकते हैं कि पढ़े लिखे लोग करते हैं ना, अनपढ़ करते हैं ना, लिवरर्स करते हैं ना, हाइर क्लास के स्टार्टर के लोग करते हैं ना, पढ़े लिखे लोग करते हैं ना, सारे लोग करते हैं चाहे वो पढ़े वे हों चाहे वो अनपड हूँ चाहे वो बरी और शवर्न जाती के हूँ चाहे वो निम्न जाती के लोग हूँ कोई भी बरे इस मामले में हमारे यहां बहुत बरी समाज़ बात है और मैंने तो कितनी बार ट्रेन में और गारियों में यह मैशूश किया है कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बड़े लोग हैं तथा कथित लेकिन जब उन्हें तंबाकू मांगना होता है तो वो किसी भी वर्ग से मांग लेते हैं उस बग बहुत बड़ी समाजबाद नजर आती है जब उन्हें सिगरेट पिना होता है तो किसी भी वेक्ति से माचिस मांग सकते हैं उस बक बहुत बरी समाजबाद होती है जब उन्हें किसी भी रूप में गुटका खाना होता है तो किसी भी वेक्ति से मांग सकते हैं बरी समाजबाद होती है तो बीमारी भी तो समाजबाद के साथ जुरी भी है बिमारी भी कभी फरक नहीं करती कि फलांग साहब बरे लोग हैं, फलांग साहब छोटी लोग हैं, फलांग साहब बरी जाती के हैं, फलांग साहब छोटी जाती के हैं फलांग साहब अमीर हैं, फलांग साहब गरीब हैं, ऐसी नहीं होती बिमारी जब भी आती है सब के साथ आ सकती है चाहे मैं हूँ, चाहे आप हैं चाहे कोई भी विखती हो तो तंबाकू छोड़ो जीवन से नाता छोड़ो इस कारिक्रम का जो मुख्यो देशी था या है, वो यही है कि किसी भी रूप में आप तंबाकू का सेवन ना करें जो शिवांगी जी ने कहा कि 31 मेको जो हमने कारिक्रम अडॉप्ट किया तंबाकू छोड़ो जीवन से नाता जोड़ो जिस कारिक्रम में सभी लोग आए हर तरह के लोग आए भारत के तमाम उंकोलोजिस्ट आए भारत सरकार के जो विविन मंत्राले है वहां से लोग आए सचिव आए, मंत्री आए, सभी लोग आए कैंसर होता क्यों है इसका कारण है क्रोनिक इरिडेशन चाहे हम पान मसाला तमाकू या ड्रिंक करते हैं या स्मोकिंग करते हैं अगर हम कोई भी चीज बारवार रिपीट करते हैं शरीर बरदास करने की हिम्मत खतम हो जाती है जो सेल्स उस खाने को पचाने के लिए काम करती है वही सेल वो उगर दूर रूप दारण कर लेती है और वो मल्टिप्लाई करने लग जाती है सरीर के रूल रेगुलेशन को नहीं मानती है वो एक सेल बनती है, काम करती है, मर जाती है लेकिन वो मरती नहीं, वो मल्टिप्लाई करती रहती है और दूसरे ओर्गंस में भी वो फैलने लगती है और कैंसर बाढ़के एक विक्राल रूप दारण कर लेता है और उसमें डेट हो जाती है कैंसर भगाओ अभियान में आए अतिति के रूप में सांसद महावल मिश्र ने कहा कि कैंसर जैसे असाध्य रोगों कि रोग थाम के लिए ऐसे अवेरनिस कारिक्रवों का होना बहुत महतपूर्ण है कैंसर एक असाध्य रोग है जिस परिवार में कैंसर हो जाता है वो परिवार मैं समझता हूँ आर्थिक दिश्टिकों से भी कमजोर हो जाता है तो कैंसर एक असाद में बारिया जिसके बारे में लोगों को बताना अवेर करना ये बहुत अच्छी बात है और इसे एडवाइज करना एक अच्छी शुरु और इसके माध्यम से समाज में जो कैंसर पीडित है उन्हें लाब मिलें कैंसर भगाओ अवियान के उपलक्ष में हरी नगर क्षेत्र के आप पार्टी के नवनिर्वाचित विधायक जगदीप सिंग ने अवियान की सराहना की आप सब को विधाय देता हूं कि आप कैंसर जैस करी रहे हैं हमें भी इनके साथ मिलके काम करना चाहिए आज तक के एक्सोसियेट एक्सक्यूटी प्रोड्यूसर एवं एंकर सईद अनसारी ने कहा कि कैंसर के विरुध कार्ज करना एक सराहनी कदम है समीता मिश्रा मेमुरियल कैंसर भगाओ फाउंडेशन जो है वह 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 की एक बहुत ही सराहनी काम कर रहा है और खासतोर से जागरुकता फैलाने में हमें पता नहीं होता कि हमारी ऐसी क्या आदते हैं खान पे पान में हम ऐसी ऐसे क्या एहतियात नहीं बरते हैं जिसकी वज़े से हम एक ऐसी बीमारी की तरफ बढ़ जाते हैं जिसका अभी तक को कोई इलाज नहीं है और जो जानलेवा बीमारी है तो जाग रुकता फैलाने से इस बीमारी से होने वाले खत्रों से हम बच सकते हैं इस बीमारी से बच सकते हैं और यह बहुत ही अच्छा सराहनी प्रयास है हमारी तमाम शुब कामना है समिता फाउंडेशन को बहुत-बहुत सब के सामने हमने यही बात रखी कि बहुत बात रखता है कि बहुत सबाको एक बारत बहुत कीलर भी है एक मारक भी है कर दो कर दो कर दो कर दो किसम में उसके अंदर जो पॉजन है किसी भी एक परसेंट भी कोई फायदा नहीं जो स्मोक करने वाले उनको लंका कैंसर जो खाने वाले उनको मुह के गले के कैंसर इसके अलावा हार्ट की डिसीजिस खून की बिमारियां ब्लड पैशर बढ़ जाता है और इसना के अनिक तकलिफ में देश की सिस्टम को प्रभा बहुत बरा पैसा बहुत बार शिस्टम बाकू जनित रोगों को धवाने में है उसको ठीक करने में और फिर भी हम उतनी शहज नहीं है इसा 저तंबाकू है उसको क्यों मिद है छोरा जाए प्रफुल जी ये जो एक्टिविटी कर रहे हैं ये दिखने में शायद आपको दिखता होगा लेकिन ये बहुत गहराई वला काम है बहुत गहराई वला काम है ये प्रफुल जाती हैं उनकी मिसिस कुद इनकी याद में वो ये जगा जगा प्रोग्राम करते रहते हैं आपके ब्लॉक में पहली बार हुआ है मैंने इनके दो प्रोग्राम पहले भी देखे बहुत दिल से ये काम कर रहे हैं इस कैंसर को खतम करने के लिए तो मैं बहुत इनका दिल से जो है शुक्रिया आदा करता हूं और आप सबसे कहोंगा इनके सयोग में रहें मेरा नाम अंकित है मैं ये शबत लेता हूं कि मैं आपसे बीडी, सीगरेट, गुड़का सब को छोड़ दूआ हमने बच्चों को अपना इंबेस्टर बनाया श्कूल्स के बच्चों को जो छटी से लेके 12 में तक के श्कूल्स के बच्चे होते हैं उनको हम फिल्म दिखाते हैं उनको हम तंबाकू समंदे तरोगों के बारे में बताते हैं और उनको बताते हैं कि बेटा आपके पापा अगर किसी भी रूप में तमबाकू का सेवन करते हैं तो आप यकीन माने की आने वाले दिनों में आपके उपर से आपकी पापा की छत्र चाया खतम हो जाएगी क्या आपके उपर से आपकी पापा की छत्र चाया खतम हो जाएगी क्या आप चाहते हैं कि आप पापा विहीन जिंदगी का व्यापन करें चाहते हैं अगर नहीं चाहते हैं तो प्लीज और प्लीज आप अपने पापा को बोलें ये बात की पापा तंबाकु जान लेवा है तंबाकु घातक है तंबाकु आपके जिंदगी ले सकता है बनाया हमने उन बच्चों को बोला कि आप अपने पास परोश में भी कहें लोगों को कि किसी भी रूप में तंबाकू का शेवन ना करें और इसका रिजल्ट क्या आया दोस्तों आप जानकर आश्चरी चकित होंगे कि बिहार के मधेपुरा सहरसा दर्भंगा जिला में तकरी है यहां खेंटों में तंबाकू का उत्बाधां ख dense होता है लेकिन हमारे कारिक्रम में जब बच्चे घरगर जाकर अपने परोश में जाकर लोगों को इस बारे में में बताया कि तंबाकू जान लेवा है यह काडेक अगक पर्वें करसकता की किनी प्रॉल्म कर सकता है यह लिवर प्रॉल्लिम कर सकता है तो लोग इसके बारे में सजग हुए लोग इसके बारे में जान पाये और दीरे दीरे 60-70 पर्तिशत तंबाकु के खेती बंद हो गए। सरकार अपने लेबल पर वर्क करती है सरकार ने बिहार में सराब पर वो बंदी लगा दिन तंबाकू पर भी बंदी लगाने की बात हो रही है लेकिन सर जब तक आप अपने मन से मनहिस्तिती से इस बात से अवगत नहीं होंगे कि तब तक इस पर रोक नहीं लग सकता कहीं भी देश के किशी भी भाग में अब हमें जरूरत थे उन बच्चों को देखो एक बडनी बात है हभी हाल-फिलाल में 20 शाल पहले तक्रीपर हम लोगे अचर्फे क्राइब कने लोग टंबाको कंष्य बन करते हैं कितने लोग सेबन करते हैं किसी भी रूत में तायम से ज्यादा लोग लोग बया से बोपन करतें किसी बिल्कुल कोई भी अमल जीवन से बढ़कर नहीं है आखिर कब तक दोस्तों गुटका तंबागों सेवन करोगे संभल जाओ ने तो संभालने वाला कोई नहीं मिलेगा जाग रुक रहो स्वस्त रहो और कैंसर भगाओ चलो सब मिलके बोलते हैं 18 दिसंबर 2013 को समिता मिश्रा मेमोरियल फाउंडेशन फॉर कैंसर रिसर्च की स्थापना की गए और समिता जी के जन्व दिवस 29 दिसंबर 2013 से जागरूपता अभियान का सिलसिला शुरू हुआ सौ आदमियों को कैंसर होता है तो 40% कैंसर तंबाकू के कारण होता है अगर 40% कैंसर तंबाकू के कारण होता है और सिर्फ तंबाकू पर हम लोगों ने रोक लगा लिए तंबाकू को रोक लिया तो हमने 40% कैंसर पर रोक लिया हमारी बहन समीता मिस्रा हमारे बीच नहीं है मैं समझता हूँ कि इससे बड़ी और इससे अच्छी उनको स्विधानजली हो भी नहीं सकती कि अगर उनकी याद में ऐसे कारेकरम निरंतर चलाये जाएं क्योंकि उनकी आत्मा को शांती तभी मिलेगी जब उनके नाम पे ऐसे का कारेकरम होंगे जिसका एकरम से लोग में जागरुपता फैलेगी आवेरिनेस आएगी और मैं आपको समझता हूँ जितनी जानकारी से आपको फाइदा होगा उसको हम यह कह सकते हैं कि कैंसर की जानकारी एक कैंसर के गिस्वरदान है जो क्या हमारे देश के लोग इतने क्या हमारे बिरादरी के लोग इतने समझदार नहीं कि छोड़ी सी बात को समझ नहीं पाएं क्या वो अपने बच्चे को आनात करना चाहते हैं क्या वो अपने बेगम को विद्वा करना चाहते हैं क्या अपने माताओं को की गोद को सूना करना चाहते हैं जो इस सब वो जानन करड़ेंसे यह इसे तक्रीड करें रुप में रखा कभी एकक को कभी से सामने नुक्रेड़ के माधियम से सां inspiration को बता हैं कि लुए को किसी भी रूत करना आपके लिए रहा है समाज के लिए हातagne यॉसे चौड़ दें उसमें मुक्षी रूप कैंसर बगाओ और बच्चों ने एक ब्रैंड अम्बेस्टर्स के रूप में इसमें एहम भूमी कायदा के जिसका रिजल्ट हमने बिहार के दर्भंगा मदुवनी सहर्शा मधेपुरा जिला में देखा जहां तंबाकू के उत्पादर में बहुत ज़्यादा कमी आई और यकीन मानिए अगर आप हमारे मुहीम के साथ हैं अगर आपने हमारा साथ दिया तो देश को तंबाकू मुक्त ही नहीं कैंसर मुक्त किया जा सकता है और तब सही माइने में हमारा स्लोगन कैंसर भगाओ और देश को बचाओ ये एक ही है ये बहुत अच्छी संस्ता है कि इसमें लोगों को अरली डिटेक्शन करेंगे जैसे कैंसर का अरली डिटेक्शन हो गया तो इलाज भी संभव है और उसका इलाज भी करेंगे और उसमें प्रिवेंशन पे भी जोर देंगे तो हमारा भी पूरा सायोग रहेगा इसमें कि जो भी हमारे से हो पाएगा हम पूरा करेंगे और इंडिया इंस्ट्यूट के तरफ से मैं उनको पूरा अश्वासन देना चाहता हूँ समिता मिश्रा मेमोरियल फांडेशन फॉर कैंसर रिसर्च के कैंसर भगाओ अवियान में शामिल हो जागरुक हो कैंसर भगाओ अवियान में किसी भी रूप में कैंसर भगाओ अवियान में शामिल होने एवं सहयोग देने के लिए संपर्थ करें समिता मिश्रा मेमोरियल फाउंडेशन फॉर कैंसर रिसर्च बी टूबी टेन जनकपुरी नई दिल्ली एक एक शुन्नी शुन्नी पाच आज हमारा फोन नंबर है 092-898-55855-098-7389-6445 अनित जानकारी के लिए लॉग आन करें www.cancerbhagao.org एक रुपए का सिक्का बहु हजीब है यह सिक्का जिन्दगी में एक रुपए की कीमत बहुत जादा इस एक रुपय के सिक्के से मौत मत खरीदी इस एक रुपय के सिक्के से जिखनावे खरीदी इस सिक्के से हमें जीवन बचाना है कैंसर भगाई के इस अव्यान में आप भी सहयोगी बन सकते हैं आपका एक छोटा सा डोनेशन किसी भी कैंसर पिरिक के लिए जीवन दाइनी बन सकता है अगर आप सहयोग देना चाहते हैं तो हमारा बैंक डिटेल्स है समिता मिश्रा मेमोरियल फांडेशन फॉर कैंसर रिसेर्च स्टेट बैंक अफ इंडिया बी वन अबलिक थर्टी तू ग्राउंट फ्लोर जनकपुरी हमारा एकाउंट नंबर है 62323932606 हमारा IFSE code है SBIN0021275 अगर आपको इस बारे में और अधिक जानकारी चाहिए तो आप हमें फोन भी कर सकते हैं हमारा फोन नंबर है 9891189030 आप हमें मेल भी कर सकते हैं हमारा इमेल एड्रेस है cancerbhagao at zmail.com समिता मिश्रा मेमोरियल फाउंडेशन फोर कैंसर रिसर्च की इस मुहीम से जुड़िये स्वच्छता फैलाओ, कैंसर भगाओ, स्वच्छ भारत, सुखी भारत, स्वस्थ भारत समिता मिश्रा फाउंडेशन फोर कैंसर रिसर्च के द्वारा जो कारे किया जा रहा है वो बहुती सरानिय है तंबा को छोड़िये, जीवन से नाता जोड़िये पत्रकार पोपड़ल आप सबसे ये कहना चाहते हैं पाकि सारी चीज़े कैंसल कीजिए, जागरुपता फैलाईए और कैंसर को भगाईए कैंसर से कैसे लड़ा जा सकता है, उसको कैसे हराना आसान हो गया है ये सारी जानकारियों के लिए मैं समिता मिश्रा मेमोरियल फाउंडेशन स्री पफल कुमार जो चेर्मेन है, उनको ठैंक्स करता हूँ और आशा करता हूँ ऐसे कारिकरम और भी हो, ताकि लोग पहले तो कैंसर हो ना ऐसी परिस्थिती में रहे और अगर हो गया, तो डरिये मत, क्योंकि उसका इलाज है मिश्रा मेमोरियल फाउंडेशन फॉर कैंसर रिसर्च जो काम कर रहा है, उसके लिए मैं उनको साधुवाद देता हूँ रोगियों को ग्यान सहरा चाहिए, डॉक्टरों व्यभार प्यारा चाहिए, वे अकेले क्यों लड़ें निज रोग से, सभी का उनको सहरा चाहिए कैंसर भगाओ, देश बचाओ, विश्व बचाओ, तो कैंसर देशे विवारियों से, अशाद विवारियों से मुक्ति कैसे पा सकते हैं, उसके लिए पिपुल्स एवेरनेस लोगों में जाग रुकता और पिपुल्स पार्टिश्पेशन लोगों की साभागता और मैंने कहा क विचार, वहवार, खान, पान, ये भी हमारे लिए आवश्यक है, कैंसर एक ऐसी चीज़ जैसे कहा जाता है, तबाको गुटका से होगा ही, लेकिन बहुत सारी और सारी चीज़े हैं, लाइफ स्टाइल बहुत इंपॉर्टन है, हम क्या खाते हैं, कैसा सोचते हैं, और शरी इतने सक्षम हैं, कि वो कैंसर से लड़ाई लड़ सकते हैं, उसके एक्जामपल्स चाहे युवराज हो, चाहे अनुराग एक हमारे डारेक्टर हैं, बासू वो हो, देखे, परफुल मिश्रा जी जो अभ्यान चला रहे हैं, इस अभ्यान के लिए हमारी तरफ से उनको पू इतना अच्छा काम कर रहे हैं, कि जो काम सरकार नहीं कर पाई, या बड़े-बड़े संस्तान नहीं कर पाए, वो इन्होंने कर दिखा है, और सब जगा फैलाएं ये काम, और सब लोग इसमें जुड़ जाएं, कि जिससे हमारे देश खुल, कुशा लो